स्टोरी बढ़िया है बोल।
25 तारीख को सबको पता लगेगा कि मैं वापस आ चुका हूं और उसके बाद एक हफ्ते तक मैं लगातार वीडियोस अपलोड करता रहूंगा और 5 तारीख को मैं फुल मेटल अल्केमिस्ट के ऊपर वीडियो बनाऊंगा।
तो है कौन?
LK ANIME. तो दोस्तों पिछले एपिसोड में हमने देखा था अचानक से किंग ब्रैडली लानफान के ऊपर अटैक कर देता है। लानफान का मास्क उड़ जाता है, उसे काफी चोट आई होती है और इस एपिसोड में हम देखते हैं एक्चुअली में किंग ब्रैडली का तलवार टूट चुका होता है क्योंकि लानफान ने एंड वक्त पे अपने कुनाई नाइफ से अपने आप को प्रोटेक्ट किया होता है, लेकिन चोट तो उसे आई होती है। इसके बाद ग्लूटनी बोलता है अब मैं इसे खाना चाहता हूँ और ब्रैडली उसे परमिशन दे देता है। ग्लूटनी जंप लगाता है ताकि वो लानफान को निगल जाए, लेकिन तभी लिंग ग्लूटनी का सर और हाथ काट देता है और वो तुरंत लानफान के पास आता है, उसे उठने के लिए बोलता है, लेकिन वो उठ नहीं पाती, इसीलिए उसे कंधे में उठा के लेने की कोशिश करता है, लेकिन तभी किंग ब्रैडली यहाँ पे पहुंच जाते हैं। लानफान और किंग ब्रैडली के बीच में तलवारबाजी होने लगती है। किंग ब्रैडली एक आंख से अंधा होता है, इसीलिए लानफान इसी का फायदा उठाता है और उसकी लेफ्ट आंखों की तरफ ही रहने लगता है। किंग ब्रैडली भी ये बातें समझ जाते हैं और तभी ग्लूटनी लिंग के ऊपर अटैक कर देता है, जिस वजह से लिंग सीधा दूसरी बिल्डिंग को फाड़ के अंदर चला जाता है। किंग ब्रैडली वहां पे पहुंच जाते हैं और बोलते हैं यहाँ पे हमें कोई नहीं देख सकता, मुझे तुमसे बहुत कुछ सवाल करने हैं, तुम कहाँ से आए हो, क्या लोग हो तुम, तुम्हें कैसे पता कि ग्लूटन के अंदर क्या है। लेकिन लिंग यहाँ से बच के निकलने की सोच रहा होता है। तभी किंग ब्रैडली बोलते हैं तुम्हें लगता है कि तुम यहाँ से बच के निकल सकते हो, अगर तुम्हें बचना है तो तुम्हें उस एक्स्ट्रा बैगेज को फेंक देना चाहिए। इसके बाद लिंग ब्रैडली के कंधों पर देखता है और उनके स्टार को देख के ये समझ जाता है कि ये फ्यूरर किंग ब्रैडली हैं। और इसके बाद लिंग बोलता है तुम तो फ्यूरर किंग ब्रैडली हो ना, तुम्हें पता होना चाहिए कि एक राजा बिना अपनी प्रजा के राजा नहीं हो सकता, तुम कभी भी एक असली राजा नहीं बन सकते। इसके बाद किंग ब्रैडली बोलता है तुम इन सब पे विश्वास करते हो, तुम तो बहुत बड़े बेवकूफ हो, असली राजा ऐसा कुछ होता ही नहीं है। इसके बाद लिंग एक फ्लैश बॉम्ब गिरा देता है जिसकी वजह से बहुत तेज रोशनी चमकने लगती है। फ्यूरर को कुछ दिखाई नहीं देता और उस दौरान लिंग यहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी किंग ब्रैडली इसकी तरफ तलवार फेंक के मारते हैं और बोलते हैं तुम्हें लगता है तुम उससे बच सकते हो, मेरे पास एक और आंखें हैं। और हम देखते हैं उसने अपना दूसरा आंख रिवील कर दिया होता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है जहां पे हम देखते हैं विंड्री की मॉम और डैड वो दोनों ही विंड्री को छोड़ के इशवालन वॉर की तरफ बढ़ रहे होते हैं। विंड्री के आंखों में आंसू होते हैं, लेकिन उसके डैड बोलते हैं कि अच्छी तरह से बिहेव करना और वो यहाँ से रफो चक्कर हो जाते हैं। इसके बाद हम रियल टाइम में आते हैं जहाँ पे विंड्री माइस ह्यूज के समाधि के पास आई होती है और हमें पता लगता है विंड्री माइस ह्यूज को अपनी पापा की तरह देखती थी। इसके बाद ग्रासिया बोलती है यहाँ पे आते जाते रहना, उन्हें अकेले रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और वो स्माइल करने लगती है। इसके बाद एलिसिया विंड्री का हाथ पकड़ लेती है, जो देख के सच में यार रोना आ जाता है। अगर तुम्हें पता है कि क्या हुआ था तो तुम्हें रोना आना चाहिए। इसके बाद हम विंड्री को शहर के अंदर देखते हैं, जहां पे उसे पता लगता है कि एल्ड्रिक ब्रदर स्कार से फाइट कर रहे हैं। ये सुनने के बाद वो काफी ज्यादा घबरा जाती है, उसे डर लगने लगता है। जिस तरह से उसके मॉम डैड उसे छोड़ के चले गए, कहीं वैसा ही एल्ड्रिक ब्रदर के साथ ना हो, और वो तेजी से एल्ड्रिक ब्रदर की तरफ भागने लगती है। इसके बाद हम देखते हैं शहर में एक जगह पे धमाका होता है और उसी जगह पे स्कार और एडवर्ड एल्ड्रिक फाइट कर रहे होते हैं। एडवर्ड अपनी अल्केमी की मदद से नुकीली चीजें बना के रास्ता ब्लॉक कर देता है स्कार का, लेकिन स्कार अपनी अल्केमी से उन सबको तोड़ता हुआ सीधा एडवर्ड एल्ड्रिक की तरफ आ रहा होता है और एडवर्ड यहाँ से भागने के लिए एक पाइपलाइन के ऊपर चढ़ जाता है, लेकिन स्कार पाइप को बीच से ही काट देता है। एडवर्ड नीचे गिरने वाला होता है और स्कार उसे खत्म करने के लिए तैयार होता है, लेकिन तभी अल्फांजो अपनी अल्केमी से एक हाथ बनाता है और एडवर्ड को बचा लेता है। इसके बाद एड काफी ज्यादा खुश हो जाता है। तभी हम दो पुलिस वालों को देखते हैं जो पूछते हैं कि हमें परमिशन कब मिलेगी, लेकिन अल्केमी से फाइट हो रही होती है इसलिए इनका रास्ता भी ब्लॉक हो जाता है। और इसके बाद हम देखते हैं अल्फांजो को, जो सोच रहा होता है कि अभी तक लिंक का सिग्नल नहीं आया है, भाई बहुत ज़्यादा थक चुका है, अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। स्कार, तुम खुद भी एक अल्केमिस्ट हो, तो तुम अल्केमिस्ट से नफरत क्यों करते हो? तुम भगवान के खिलाफ क्यों जाना चाहते हो? इसके बाद स्कार बोलता है, इस सिटी में मैंने तुम्हें इसके बारे में बताया था, तुम्हें बनाना पसंद है और मुझे तबाह करना पसंद है। और अल्फांजो समझ जाता है कि ये नीना टकर के बारे में बातें कर रहा है। इसके बाद अल्फांजो बोलता है, तुम सिर्फ मर्डर कर रहे हो भगवान के नाम पे और उस मर्डर को तुम जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हो। तुमने भगवान के नाम पे शावा टक्कर और नीना टक्कर को मार दिया। इसके बाद स्कार बोलता है, अच्छा तो तुमने भी उस काइमारा को देखा था, उस तरह की बुरी चीजें जो बनाती है उसी अल्केमी को तुम पूजा करते हो ना। और इसके बाद एडवर्ड सोचता है कि उसने भी तो वही गलती की थी, उसने अपने भाई के साथ वही किया था। इसके बाद स्कार बोलता है, बनाने का हक सिर्फ भगवान को है, इंसान को नहीं। इसके बाद एडवर्ड बोलता है, तो क्या हुआ, तुम्हें क्या जरूरत थी उसे मारने की, तुमने उसे क्यों मारा? और इसके बाद स्कार बोलता है, तुम बेवकूफ़ों को भी ये बातें पता है, अगर वो जिंदा भी होती तो उसके साथ कोई इंसान की तरह बर्ताव नहीं करता, वो सिर्फ एक एक्सपेरिमेंटल ऑब्जेक्ट बनकर रह जाती। इसके बाद अल्फांजो सोचता है, ये एकदम सही कह रहा है, उस वक्त हमें पता था कि नीना के ऊपर एक्सपेरिमेंट होने वाले हैं, लेकिन हमने कुछ नहीं किया। इसके बाद एडवर्ड सोचता है कि बिल्कुल सही, ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसका सोल्यूशन हमें नहीं पता, इसीलिए हमने कुछ नहीं किया, कुछ भी नहीं। इसके बाद हम विंड्री को देखते हैं जो उसी लड़ाई के करीब पहुंच चुकी होती है। तभी एडवर्ड बोलता है, मैं मानता हूं कि हमने बहुत सारी गलतियां की है, लेकिन तुम कौन सा सही कर रहे हो? तुम्हें एमिस्ट्रेस के वही दो डॉक्टर तो याद होंगे जिनका नाम था मिस्टर एंड मिसेस रॉकबेल। वो तो सबकी मदद कर रहे थे। इश्वालन वॉर के अंदर उन्होंने बहुत सारे इश्वालन लोगों की जान बचाई, यहाँ तक कि तुम्हारी जान भी। लेकिन तुमने क्या किया? तुमने उन्हें मार दिया। लेकिन तभी अल्फांजो बोलता है, भाई रुक जाओ। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है, क्योंकि यहाँ पे विंड्री सब कुछ सुन लेती है। ये सब सुनने के बाद विंड्री बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है और बोलती है, तुम्हारा क्या मतलब है? मेरे मोम डैड को इसने मारा, इसने मेरे मोम डैड को मारा, लेकिन क्यों?
उन्होंने ऐसे क्या गलती की थी? उन्हीं के पेशेंट ने उन्हें क्यों मारा? इसके बाद विनरी घुटनों के बल बैठ जाती है और रोने लगती है और जोरों से चिल्ला के बोलती है, मुझे मेरे मॉम डैड वापस कर दो, मुझे मेरे मॉम डैड वापस कर दो। ये सब कुछ सुनने के बाद विनरी बहुत ही ज़्यादा दुख में होती है, वो अंदर से टूट चुकी होती है और तभी उसे एक गन दिखाई देती है। वो अपना हाथ गन की तरफ बढ़ाने लगती है। एडवर्ड बोलता है, रुक जाओ विनरी, ऐसा मत करो विनरी, रुक जाओ, प्लीज रुक जाओ विनरी। लेकिन विनरी किसी की बातें नहीं सुनती, वो बंदूक उठा लेती है। इसके बाद स्कार को याद आता है, उसे किसी ने कहा था बदला लेने से बदला खत्म नहीं होता बल्कि बदला और बढ़ जाता है, वो नए बदले को जन्म देता है, इसीलिए किसी को तो शांत रहना होगा। और तभी विनरी स्कार के ऊपर बंदूक तान देती है, उसकी आंखों से आंसू बह रहे होते हैं। इसके बाद स्कार बोलता है, तुम उन्हीं डॉक्टर की बेटी हो ना, तुम्हें हक है मुझे गोली मारने का, मुझे गोली मारो। और इसके बाद ये एक फ्लैशबैक में जाता है जहाँ पे हम देखते हैं इश्वाल वार शुरू हो चुका होता है। एमेस्ट्रेस के लोग अटैक कर देते हैं इश्वाल के ऊपर और तभी स्कार अपने भाई के पास जाता है और बोलता है जंग शुरू हो चुकी है, यहाँ पे क्या कर रहे हो, चलो यहाँ से भागना पड़ेगा हमें। इसके बाद स्कार का बड़ा भाई बोलता है बस मेरा अल्केमी का रिसर्च खत्म होने ही वाला है। और तभी स्कार बोलता है कि ये रिसर्च छोड़ो और भागो यहाँ से। तभी वो अपने बड़े भाई के हाथ में एक टैटू देखता है और पूछता है कि ये टैटू कैसा है। और इसके बाद स्कार का बड़ा भाई बताता है ईस्टर्न अल्केमी थोड़ी सी अलग है, इसीलिए मैंने उसके ऊपर थोड़ा सा रिसर्च किया और मुझे पता लगा कि एल्केमी तो एक्चुअली में डिस्ट्रॉय करना और फिर से बनाने के ऊपर बेस्ड है, इसलिए मेरा जो राइट हैंड है वो सब कुछ तबाह कर सकता है, लेकिन मेरा लेफ्ट हैंड वो फिर से नई चीजें बना सकता है। और ये टाटू उसी के ऊपर बनी हुई ट्रांसम्यूटेशन सर्कल है। इसके बाद स्कार बोलता है उसे क्या घंटा फर्क पड़ता है, आर्मी आ चुकी है, चलो भागते हैं। लेकिन तभी स्कार को एक बंदा बाहर ले आता है। स्कार बोलता है तुम मुझे क्यों रोक रहे हो, हमें तो यहाँ से जल्दी भागना होगा। और वो बंदा बोलता है जरा मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम्हारा भाई जो रिसर्च कर रहा है उसकी वजह से इश्वाल को बचाया जा सकता है। तुमने स्टेट अल्केमिस्ट का नाम तो सुना ही होगा, वो अपनी अल्केमी को एक वेपन की तरह यूज करते हैं। तुम्हारे भाई की रिसर्च की वजह से हमारे अंदर भी वैसी पावर आ सकती है और हम उनसे भी ज़्यादा ताकतवर बन सकते हैं, और शायद हमें कोई ऐसा तरीका मिल जाए जिसकी वजह से हम उन लोगों से ज़्यादा ताकतवर हो जाएं और उनसे भी आगे बढ़ जाएं। उसके बाद हम एमेस्ट्रिस को तबाह कर देंगे, उन्हें राख में मिला देंगे। इसके बाद स्कार सोचता है देखो भाई, जिस अल्केमी से तुम लोगों की मदद करना चाहते हो उसके साथ ये लोग क्या करना चाहते हैं, सब लोग एक तरह से नहीं सोचते। और तभी हम देखते हैं एमेस्ट्रिस के सोल्जर यहाँ पे अटैक कर देते हैं। वो तोपों से अटैक करते हैं, गोली से अटैक करते हैं, अल्केमी से अटैक करते हैं और इस तरह से धीरे धीरे करके इश्वाल के लोगों को वो मारना शुरू कर देते हैं। कार पहली बार के लिए इतने बड़े लेवल की अल्केमी देख रहा होता है और वो सोचता है तो अल्केमी इतनी ज्यादा भयंकर है। इसके बाद हम देखते हैं एमेस्ट्रिस के सोल्जर कुछ लोगों के ऊपर गोलियां चला रहे होते हैं। तभी बीच में स्कार आ जाता है और वो इन सारे सोल्जर को बुरी तरह से पीटने लगता है और सोचता है तुम्हें लगता है कि इस तरह से हम इश्वाल को बचा सकेंगे?
ऐसा नहीं होने वाला, इससे तो ये नफरत, ये तबाही कभी खत्म ही नहीं हो सकती। इसके बाद हम देखते हैं स्कार के बड़े भाई ने अपना रिसर्च कंप्लीट कर लिया होता है, वो रिसर्च डाटा लेके आगे बढ़ रहा होता है। लेकिन तभी स्कार के घर के पास एक बहुत बड़ा धमाका होता है। स्कार तेजी से अपने घर की तरफ भागता है और हम देखते हैं उसके मॉम डैड और भाई सबके सब जिंदा होते हैं। उसका भाई थोड़ा लेट से आता है क्योंकि वो अपना रिसर्च पेपर बना रहा होता है। इसके बाद स्कार का भाई उसे अपना रिसर्च पेपर देता है और यहाँ से भाग जाने के लिए बोलता है, अगर उसे कुछ हो भी जाए तो उसका रिसर्च सही सलामत रहना चाहिए। इसके बाद स्कार बोलता है तुम लेके क्यों नहीं भागते, और इसके बाद उसका भाई बोलता है क्योंकि तुम मुझसे बेहतर हो, तुम एक ताकतवर इंसान हो, तुम इसे सेफ रख सकते हो, और वैसे भी मेरे पैर कांप रहे हैं। और हम देखते हैं स्कार का जो बड़ा भाई होता है सच में वो बहुत डर चुका होता है, उसके पैर कांप रहे होते हैं। इसके बाद स्कार का भाई बोलता है सच में मैं कितना बेकार सा बड़ा भाई हूँ। और तभी हम देखते हैं किम्बली को जो यहाँ पे पहुंच चुका होता है। किम्बली को देख के ये सब हैरान हो जाते हैं और किम्बली अपना अल्केमी का इस्तेमाल करता है इन सब के ऊपर इनको तबाह करने के लिए। धीरे धीरे सब लोगों को चोट आ रही होती है, सबको तकलीफ हो रही होती है और वहां पे स्कार भी फंसा हुआ होता है। लेकिन तभी स्कार को बचाने के लिए उसका बड़ा भाई आगे आ जाता है। इसके बाद हम देखते हैं इशवाल पूरी तरह से तबाह हो चुका होता है। स्कार का भाई स्कार को ढूंढता है। स्कार के सर से बहुत खून बह रहा होता है। स्कार का एक हाथ भी कट चुका होता है और बहुत ही ज़्यादा खून बह रहा होता है। स्कार का भाई मदद के लिए इधर उधर देखने लगता है, अपनी मॉम डैड को ढूंढता है, लेकिन पता लगता है इसके मॉम डैड भी मारे जा चुके हैं। ये मदद के लिए पुकारने लगता है, लेकिन तभी ये अपनी हाथ की तरफ देखता है और इसके बाद वो स्कार के ऊपर अल्केमी का इस्तेमाल करता है ताकि वो इसे हील कर पाए। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है जहाँ पे स्कार की आंखें खुलती है। वो कुछ डॉक्टर को देखता है। वो डॉक्टर स्कार को बचाने की कोशिश कर रहे होते हैं। स्कार को सब कुछ धुंधला धुंधला दिख रहा होता है और स्कार को याद आता है कि कैसे उसके बड़े भाई ने उसकी जान बचाई है और उसको हील भी किया है। और उसके बड़े भाई का जो किताब होता है अल्केमी का रिसर्च का, वो उसी के पास होता है। लेकिन तभी वो मिस रॉकवेल को देखता है। मिस रॉकवेल को देखने के बाद ही वो समझ जाता है कि ये एक एमेस्ट्रियन है। इसके बाद वो मिस्टर रॉकवेल को भी देखता है और बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है, वो घबरा जाता है। इसके बाद इसे एक हाथ दिखाई देता है जो इसके भाई का होता है और ये बोलता है भाई क्या ये तुम हो? लेकिन हमें पता लगता है इसके भाई का हाथ इसके साथ अटैच हो चुका है अल्केमी की मदद से। इस बात को जानने के बाद स्कार बहुत ज़्यादा घबरा जाता है, वो डर जाता है और वो चिल्लाने लगता है। तभी डॉक्टर बोलते हैं इसे जल्दी से सेडेटिव दो, इसे बेहोश करो, लेकिन सेडेटिव खत्म हो चुकी होती है। स्कार समझ जाता है कि उसकी भाई की मौत हो चुकी है और स्कार बेकाबू हो जाता है। वो अपने ऊपर काबू नहीं रख पाता। उसे लगता है जितने भी स्टेट अल्केमिस्ट है और जितने भी एमेस्ट्रियंस हैं ये सब के सब उसके दुश्मन हैं। स्कार खड़ा होता है और बोलता है मैं किसी भी एमेस्ट्रियन को माफ नहीं करूंगा। वो धीरे धीरे आगे बढ़ने लगता है और इसके बाद हमें सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है, यानी कि स्कार ने रॉकवेल्स को यानी कि विंडर के मॉम डैड को मार दिया। इसके बाद हम शाम का सीन देखते हैं जहाँ पे स्कार खून से लथपथ होता है। वो पहाड़ी की चोटी पे चढ़ता है और वहां से वो देखता है इशवाल को। इशवाल पूरी तरह से तबाह हो चुका होता है। इसके बाद हम रियल टाइम में आते हैं, जहाँ पे एड बोलता है विंड्री शूट मत करना, और स्कार बोलता है तुम्हें इन चीज़ों को अपने दिल में छुपा के नहीं रखना चाहिए, लेकिन अगर तुम मेरे ऊपर गोली चलाओगी तो तुम मेरी दुश्मन बनोगी और मैं तुम्हें वहीं पे तबाह कर दूंगा। तभी एड बोलता है अगर तू उसे छूने की कोशिश करेगा तो मैं तुझे खत्म कर दूंगा। और इसके बाद स्कार बोलता है तुम मुझे मारना चाहते हो तो मार दो, ये नफरत की चेन तब तक खत्म नहीं होगी जब तक हम में से कोई मर ना जाए। लेकिन याद रखना सिविल वॉर के अंदर तुम, तुम अमेस्ट्रियंस ने सबसे पहले गोली चलाई थी, वो तुम थे जिन्होंने कत्ल किए थे। इसके बाद एड बोलता है विंड्री गोली मत चलाना, और अल्फांजो बोलता है विंड्री उस गन को वहीं पे रख दो और यहाँ से चली जाओ। इसके बाद स्कार बोलता है अगर तुम शूट नहीं कर सकती तो यहाँ से हट जाओ, मेरे रास्ते में मत आओ। इसके बाद वो अल्केमी का इस्तेमाल करता है और अटैक कर देता है एडवर्ड के ऊपर, लेकिन एडवर्ड स्कार के ऊपर से छलांग लगाता है और विंड्री को कवर कर लेता है। तभी स्कार इन दोनों को खत्म करने वाला होता है, लेकिन अचानक से स्कार रुक जाता है। उसे याद आता है कि उसके भाई ने भी बिल्कुल इसी तरह से उसे बचाया था और स्कार अपने आप को किमली की जगह पे देखता है जहां पे किमली ने उसके भाई को मारा था। स्कार इन्हें मारने की कोशिश कर रहा होता है, तभी अल्फांजो स्कार के ऊपर अटैक करता है। स्कार उसे आसानी से डॉज करता है और थोड़ा सा पीछे हट जाता है। तभी अल्फांजो अल्केमी की मदद से अटैक करता है स्कार के ऊपर, लेकिन स्कार छलांग लगा के थोड़ा दूर जाता है और एक दीवार तोड़ के वो यहाँ से रफू चक्कर हो जाता है। अल्फांजो बोलता है बेवकूफ भाई एड, ये तुम क्या कर रहे थे? वो तुम दोनों को मार सकता था, जाओ विंड्री को किसी सेफ जगह ले जाओ। इसके बाद अल्फांजो स्कार से फाइट करने के लिए यहाँ से चला जाता है। इसके बाद एडवर्ड विंड्री के पास जाता है, उसे गन मांगता है। विंड्री बोलती है मैं उसे गोली नहीं मार पाई, और एड बोलता है नहीं प्लीज उसे गोली मत मारो। इसके बाद विंड्री बोलती है उसने मेरे मोम डैड को मारा, उसने तुम्हारे ऊपर अटैक किया, अल्फांजो के ऊपर अटैक किया। इसके बाद एड बोलता है लेकिन रश वैली के अंदर तुमने एक छोटे बच्चे को पैदा होने में मदद की, तुमने ऐसा क्यों किया? तुमने एक बच्चे की एक माँ की जान क्यों बचाई? तुमने मुझे एक हाथ दिया और पैर दिया ताकि मैं फिर से खड़ा हो सकूं, लेकिन तुमने ऐसा क्यों किया? क्योंकि तुम्हारे हाथ किसी को मारने के लिए नहीं बने हैं। इसके बाद एड बंदूक फेंक देता है और बोलता है तुम्हारे हाथ लोगों की जान बचाने के लिए बने हैं, उनकी मदद करने के लिए बने हैं। इसके बाद विंड्री एड के सीने पे सर रखती है और फूट फूट के रोने लगती है और तभी एड भी उसे गले लगा लेता है और इसी के साथ ये एपिसोड भी खत्म हो जाता है। वैसे वीडियो की शुरुआत में मैंने बताया था कि पाँच तारीख को वीडियो आने वाली थी, लेकिन फिलहाल के लिए तो आज सात तारीख हो चुका है। मैं सिर्फ डिंगे मारने में माहिर हूँ, काम तो कुछ होता नहीं है मेरे से। खैर कोई बात नहीं, तुम सब तो भाई लोग हो, मुझे माफ़ कर दोगे, मुझे पता है। लेकिन अगर तुमने मुझे अभी माफ़ कर दिया है तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, comment करके कुछ भी अच्छा सा लिख दो और साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ या फिर किसी एनिमे लवर के साथ शेयर कर देना। और अगर चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो और उसके बाद घंटा या फिर घंटी जो भी तुम्हें दिखेगा उसको एकदम जोरों से बजा देना।